नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। दूरदर्शन समाचार आप देख रहे हैं और देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों को लेकर हाजिर हूं मैं कृतिका। अगले एक घंटे में हम जानेंगे देश दुनिया से जुड़ी तमाम छोटी और बड़ी खबरें, लेकिन बुलेटिन की शुरुआत करेंगे 10 बजे की सुर्खियों के साथ। PM Modi आज मन की बात कार्यक्रम के जरिए विचार करेंगे साझा। ये मन की बात की 115वीं कड़ी। गृह मंत्री Amit Shah का पश्चिम बंगाल दौरा, राज्य में भाजपा सदस्यता अभियान की करेंगे शुरुआत। राजधानी दिल्ली का एक्यूआई फिर 400 पार, कहीं गंभीर तो कहीं बहुत खराब, हवा में सांस लेने के लिए मजबूर दिल्ली वाले। झारखंड महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के लिए सीटों के बंटवारे पर मंथन जारी, अब भी कई सीटों पर फंसा पेच। और जापान में संसद के निचले सदन के चुनाव के लिए मतदान जारी, प्रधानमंत्री शिगेरू इशिबा के नेतृत्व की कड़ी परीक्षा। तो ये थी प्रमुख सुर्खियां और अब खबरों में विस्तार से बात करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। ये मन की बात की 115वीं कड़ी होगी। कार्यक्रम का प्रसारण आकाशवाणी और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क पर होगा। मन की बात कार्यक्रम आकाशवाणी समाचार की वेबसाइट और न्यूज ऑन एआईआर ऐप पर भी उपलब्ध रहेगा। दूरदर्शन समाचार प्रधानमंत्री कार्यालय तथा सूचना और प्रसारण मंत्रालय के यूट्यूब चैनलों पर भी इसका सीधा प्रसारण किया जाएगा। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah आज पश्चिम बंगाल के दौरे पर रहेंगे। केंद्रीय मंत्री यहां विभिन्न कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे। सबसे पहले Amit Shah लैंड पोर्ट पेट्रापोल में यात्री टर्मिनल भवन और मैत्री द्वार का उद्घाटन करेंगे। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी दक्षिण एशियाई देशों के साथ सांस्कृतिक और व्यापार संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए भारतीय भूमि बंदरगाह प्राधिकरण को एक नई गति, दिशा और आयाम प्रदान किया है। पेट्रापोल में यात्री टर्मिनल भवन और मैत्री द्वार का उद्घाटन के इसी कड़ी में एक और अहम कदम है। Amit Shah दोपहर बाद पश्चिम बंगाल में भाजपा सदस्यता अभियान का भी शुभारंभ करेंगे।
तो Amit Shah आज पश्चिम बंगाल का दौरा करते हुए नजर आएंगे, जहां पर भारतीय जनता पार्टी का सदस्यता अभियान का भी शुभारंभ Amit Shah करेंगे। इसके साथ ही पेट्रापोल में यात्री टर्मिनल भवन का भी उद्घाटन करेंगे। और तो आपको बता दें कि पेट्रापोल लैंड पोर्ट दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा पोर्ट है, जिसका उद्घाटन आज किया जाएगा। और मूल्य के आधार पर सत्तर फीसदी भूमि आधारित व्यापार को ये लैंड पोर्ट संभालता है। लैंड पोर्ट में आपको बता दें कि सालाना तेईस दशमलव पांच लाख यात्रियों की आवाजाही की सुविधा होगी। इसमें इतने लाख यात्री जा सकते हैं। नया टर्मिनल आधुनिक सुविधाओं से भी सुसज्जित होगा। तमाम जो आधुनिक सुविधाएं हैं वो यहाँ पर उपलब्ध रहेंगी। इसके साथ ही VIP lounge, duty free shop और चिकित्सा सेवाएं भी इसमें शामिल हैं। यात्री टर्मिनल में आव्रजन सीमा शुल्क, सुरक्षा सेवाएं भी उपलब्ध रहेंगी। तो पेट्रापोल पर यात्री टर्मिनल और मैत्री द्वार का उद्घाटन आज Amit Shah करने जा रहे हैं। और मैत्री द्वार की अगर हम बात करें तो दोनों देशों द्वारा सहमत जीरो लाइन पर संयुक्त कार्गो गेट है ये। और इसी के साथ चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे, जहां केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah के आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल दौरे पर भारतीय जनता पार्टी के नेता दिलीप घोष ने क्या कुछ कहा है वो आपको सुनवाते हैं।
अफेक्टेड जिला है ग्यारह ग्यारह जिला में से ज्यादा अफेक्टेड हुआ था तीन जिले में। एक जिला है केंद्रापड़ा और भद्रक और बालेश्वर, वो तीन जिला में ज्यादा अफेक्टेड हुआ। इसमें से जो रोड ब्लॉक हुआ था उसको हमने तुरंत क्लियर कर दिया और उनके साथ साथ जो विद्युत सरबराह का जो विच्छिन्न हुआ था उसमें से जो प्रभावित हुआ था उसके लिए हमने ज्यादा जो तीन जिला में, इसमें से केंद्रापड़ा में इसमें से पंचानवे प्रतिशत जो उपभोक्ता लोगों का पावर कटऑफ हुआ था, रेस्टोरेशन, पावर रेस्टोरेशन करते हुए हमने 95 परसेंट लोगों को विद्युत हमने उनके सरबराह हमने कनेक्टिंग कर दिया।
और चलिए इसी के साथ खबरों में आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे अब महाराष्ट्र की, जहां नामांकन के लिए अब तीन दिन ही बचे हैं और ऐसे में सभी दलों के प्रत्याशी नामांकन कर रहे हैं। लेकिन महाविकास अघाड़ी और महायुति दोनों गठबंधन में कुछ सीटों पर अभी भी पेंच फंसा हुआ है। अब तक महाविकास अघाड़ी ने दो सौ सैंतीस उम्मीदवारों के नामों की घोषणा की है, जिनमें से कांग्रेस ने सत्तासी, एनसीपी शरद गुट ने सड़सठ और शिवसेना उद्धव ने तिरासी उम्मीदवारों के नाम घोषित किए हैं। वहीं महायुति ने अब तक केवल दो सौ बारह उम्मीदवारों के नामों की घोषणा की है, जिसमें भाजपा ने एक सौ इक्कीस, शिवसेना शिंदे गुट ने छियालीस और एनसीपी अजीत गुट ने पैंतालीस उम्मीदवारों के नामों की घोषणा की है।
तो महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव 2024 के लिए महाविकास अघाड़ी ने अब तक दो उम्मीदवार घोषित की है। दो सौ अट्ठासी सीटों की ये विधानसभा है, जिसमें एनसीपी शरद गुट ने सड़सठ सीटों पर अपने उम्मीदवारों का ऐलान किया है। इसके साथ ही शिवसेना उद्धव गुट ने तिरासी सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। वहीं भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो 121 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर चुकी है। महायुति ने कुल 212 उम्मीदवार के नाम अभी तक ऐलान किए हैं। शिवसेना शिंदे गुट ने 46 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। तो महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए अब सिर्फ तीन दिन ही बचे नामांकन के लिए। एनसीपी अजीत पवार गुट ने 45 नामों की घोषणा कर दी है, 45 उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। वहीं महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने कल देर शाम उम्मीदवारों की एक और लिस्ट जारी की है और इस सूची में पार्टी ने 16 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया है। आपको बता दें कि इस सूची में खामगांव से राणा दिलीप कुमार को टिकट दिया गया, सांगली से पृथ्वीराज पाटिल को कांग्रेस ने टिकट दिया है, तो वहीं जबकि दिग्रास से माणिकराव ठाकरे पार्टी के उम्मीदवार होंगे। इसके अलावा भिवंडी पश्चिम से दयानंद मोतीराम चौरखे को प्रत्याशी बनाया गया है। इस सूची के साथ ही कांग्रेस अब तक सतासी उम्मीदवारों की घोषणा कर चुकी है। महाराष्ट्र विधानसभा चुनावों में सीट शेयरिंग के मुद्दे पर घटक दलों के दबाव का सामना कर रही कांग्रेस को मुंबई में झटका लगा है। दरअसल कांग्रेस की तीसरी लिस्ट में अंधेरी पश्चिम से उम्मीदवार घोषित किए जाने के बाद सचिन सावंत ने लड़ने से ही मना कर दिया। कांग्रेस की तीसरी सूची में नाम घोषित होने के बाद से सचिन सावंत ने कहा कि वो अंधेरी पश्चिम से चुनाव नहीं लड़ सकते क्योंकि उन्होंने बांद्रा पूर्व में काम किया है।
मैंने विनम्रता से हमारे हाईकमांड से बात की है, चेन्नीथला जी से भी मैंने बात की है इसके बारे में। मैंने कहा था कि मैंने मांगा था जहाँ जहाँ मैंने काम किया था बांद्रा पूर्व में, वही मुझे सीट मिलने की मेरी आकांक्षा थी। लेकिन अंधेरी पूर्व में, अंधेरी पश्चिम में मैंने मांगा भी नहीं था, लेकिन पार्टी ने ये जो निर्णय लिया था तो इसको मैं समझता हूँ कि मैं विनम्रता पूर्वक उनको मैंने विनती की है कि मैं यहाँ से लड़ना नहीं चाहता।
वहीं राज ठाकरे के नेतृत्व वाले महाराष्ट्र नव निर्माण सेना एमएनएस ने महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए 15 उम्मीदवारों की एक और सूची जारी की है। ये एमएनएस की पांचवी सूची है। मनसे ने पनवेल से योगेश चिले, खामगांव से शिवशंकर लगार, अक्कलकोट से मल्लीनाथ पाटिल और सोलापुर सिटी से नागेश को अपना उम्मीदवार बनाया है।
तो ये तो बात रही महाराष्ट्र विधानसभा चुनावों की। अब आगे बढ़ते हुए बात करते हैं झारखंड विधानसभा चुनावों की, जहां तारीखों के ऐलान के साथ ही सत्ता पक्ष और विपक्ष के नेताओं के बीच जुबानी जंग भी तेज हो चुकी है। झारखंड के जामताड़ा निर्वाचन क्षेत्र से कांग्रेस उम्मीदवार इरफान अंसारी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की भाभी और बीजेपी की नेता सीता सोरेन के लिए अपशब्दों का इस्तेमाल किया है।
बीजेपी कभी भी जमीनी स्तर के नेताओं को नहीं आगे लाती है। इनको बोरो खिलाड़ी चाहिए। इनको जो रिजेक्टेड माल है, जो सातिर से जीत जाता है, उसको हाईजैक कर लेती है।
और वहीं इरफान अंसारी के विवादित बयान के बाद झारखंड की राजनीति भी गर्मा चुकी है और इस मामले पर केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि इरफान अंसारी का ऐसा बयान निंदनीय है।
जिन अमर्यादित शब्दों का इस्तेमाल श्रीमती सीता सोरेन जी के लिए किया है, शर्म नहीं आती इरफान अंसारी को? श्रीमती सीता सोरेन जी स्वर्गीय दुर्गा सोरेन जी की धर्मपत्नी, शिबू सोरेन जी की बहू और हेमंत सोरेन जी की भाभी है। ये केवल उनका अपमान नहीं है, झारखंड की बहनों का, बेटियों का अपमान है, भारत की नारी शक्ति का अपमान है। और जरा भी अगर शर्म है हेमंत सोरेन जी में तो उनको इरफान अंसारी को मंत्रिमंडल से निकाल के बाहर फेंकना चाहिए।
और इरफान अंसारी के इस बयान पर जामताड़ा से बीजेपी उम्मीदवार सीता सोरेन ने कहा कि अंसारी को ऐसे बयान पर माफी मांगनी चाहिए।
पार्टी के द्वारा तो चुनाव आयोग को खबर कर दिया गया है और हम तो माफ नहीं करने वाले हैं और पूरे आदिवासी समाज हमारे इससे इस तरह के जो बयानबाजी है आप बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। पूरा हमारे आदिवासी भाई बहनें और समुदाय, पूरे समुदाय के लोग पूरे क्रोधित है।
और वहीं कांग्रेस प्रत्याशी इरफान अंसारी के बयान पर भाजपा नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा कि चुनाव में अपनी हार को देखते हुए वो छटपटाहट में ऐसा बयान दे रहे हैं।
वो बिल्कुल हार की कगार पर वो पहुंच चुके हैं और इसलिए उनके अंदर से यह बौखलाहट वो बाहर निकल रहा है, क्योंकि वो समझ रहे थे कि हम जीत रहे हैं बड़ा आसानी से, लेकिन जैसे ही सीता सोरेन वहाँ गई अब उनकी छटपटाहट देखने लगा, क्योंकि वो व्यक्ति पूरे परेशान हो चुके हैं। अब वो समझ चुका है कि इस बार चुनाव हम बुरी तरह से हार।
इरफान अंसारी के अमर्यादित बयान पर राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग ने स्वतः संज्ञान लिया और स्वतः संज्ञान लेते हुए झारखंड के मुख्य सचिव, राज्य के पुलिस महानिदेशक, राज्य के प्रधान गृह सचिव, उपायुक्त और जामताड़ा के पुलिस अधीक्षक को नोटिस जारी कर तीन दिन में मामले की जांच कर रिपोर्ट देने को कहा है। और साथ ही चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे, जहां झारखंड में विधानसभा चुनाव की घोषणा के बाद से बीते बारह दिनों में सत्तावन करोड़ छियासठ लाख की अवैध सामग्री और नकदी अभी तक जब्त की जा चुकी है। झारखंड विधानसभा चुनाव में रुपयों और संसाधनों के दुरुपयोग के खिलाफ अभियान दरअसल लगातार चलाया जा रहा है और राज्य की अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी डॉक्टर नेहा अरोड़ा ने शनिवार को निर्वाचन सदन में आयोजित एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि स्वच्छ चुनाव सुनिश्चित करने के लिए इस अभियान में केंद्र और राज्य की 24 से ज्यादा एजेंसियां लगी हुई हैं। सबसे ज्यादा सैंतालीस करोड़ से भी अधिक की राशि और सामग्री की बरामदगी पुलिस विभाग की कार्रवाई में बरामद की गई है, जबकि राज्य के वाणिज्य कर विभाग ने चार करोड़ छियालीस लाख से ज्यादा बरामदगी की है।
सीजर की फिगर्स हैं। सीजर अभी तक टोटल एजेंसी का सीजर है 57 करोड़ 66 लाख, जिसमें सबसे ज़्यादा स्टेट पुलिस डिपार्टमेंट का सीजर है 47 करोड़ 3 लैक्स।
और चलिए इसी के साथ इसी पर ताज़ा अपडेट ले लेते हैं। इस वक्त हमारे साथ में रांची से हमारे संवाददाता कुमार आलोक इस वक्त जुड़ रहे हैं, सीधा उन्हीं का रुख करेंगे। कुमार आलोक, देखिए विधानसभा चुनाव है और दो चरणों में ये चुनाव होने हैं और ऐसे में काफी ज्यादा बरामदगी भी वहां पर पुलिस की तरफ से और एजेंसियों की तरफ से की जा रही है। किस तरह की तैयारियां हैं चुनाव को लेकर?
देखिए, पूरे जहां भी डिस्ट्रिक्ट का जो डिस्ट्रिक्ट की जो सीमाएं हैं उस सीमाओं पर कड़ी चौकसी बरती जा रही है।
हम्म जी।
और खासकर अगर हम सीआरपीएफ की बात करें, राज्य पुलिस की बात करें तो किसी भी तरह की जो अगर अवैध चीजें जा रही हैं, कैश कैश जा रही हैं। कल जो मैंने देखा कि एक बहुत ही आश्चर्यजनक चीज मैंने देखा कि कल जो एक सीजर हुआ है उसमें जो गाड़ी का जो टायर होता है, जो ट्यूबलेस आजकल टायर होता है, तो ट्यूबलेस टायर के अंदर नकदी बरामद किया गया। तो पुलिस काफ़ी पुलिस और प्रशासन काफ़ी यहाँ पर चुस्त और दुरुस्त है और अभी तो शुरुआत है और तेरह और बीस नवंबर को चुनाव है, तो उसको लेकर के चुनाव आयोग, राज्य चुनाव आयोग, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, इसके अलावा पुलिस प्रशासन, अर्धसैनिक बल, तमाम जो एजेंसियां हैं, सरकारी एजेंसियां हैं, वो तत्पर हैं और किसी भी तरह की इस तरह की जो अवैध लेन देन का जो कारोबार है या अवैध कैश कैश डिलीवरी का जो नेताओं के द्वारा या जो उनके दल के जो चाहने वाले हैं, जो फिनांसर हैं, उनके द्वारा जो इस तरीके की आवाजाही की जा रही है उस पर कड़ी निगाह रख रही है राज्य प्रशा राज्य प्रशासन, चुनाव आयोग और जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, जो भी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं वो कर रहे हैं।
जी आलोक, अगर बात करें चुनाव प्रचार की तो किस तरीके से चुनाव प्रचार किया जा रहा है और इस बार झारखंड में पक्ष और विपक्ष दोनों ही पार्टियों की तरफ से किस तरीके के मुद्दे उठाए जा रहे हैं?
देखिए, कल की कल की कल की राजनीतिक घटनाक्रम की अगर हम बात करें तो भारतीय जनता पार्टी में एक तरह से जो हर एक प्रत्येक चुनाव में ऐसा होता है कि जिसको जिसको टिकट नहीं मिलता वो विद्रोही हो जाता है, या तो इंडिपेंडेंट खड़ा होता है या पार्टी के सिंबल के खिलाफ वो प्रचार करता है।
हम्म। जी।
तो कल का दिन भारतीय जनता पार्टी में भी देखा गया कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो असंतुष्ट थे उनको मनाने की पूरी कोशिश की गई, खासकर शिवराज सिंह चौहान हो, चाहे हेमंत विश्व विश्व शर्मा हो, या पार्टी के जो बड़े नेता हैं, राष्ट्रीय नेता हैं, क्षेत्रीय बाबूलाल मरांडी हो। तो कल जैसे कि रविंद्र राय को कल कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया। जैसा कि आपको मालूम है कि बाबूलाल मरांडी अध्यक्ष थे भारतीय जनता पार्टी के राज झारखंड इकाई के, तो रविंद्र राय को माना जा रहा था कि रविंद्र राय असंतुष्ट थे और पार्टी के खिलाफ पार्टी के खिलाफ गतिविधियों में शामिल थे, तो उनको मनाया गया और उनको कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया।
जी। जी।
और कार्यकारी अध्यक्ष बनाने के बाद उन, उनका जो बयान आया, प्रेस में जो उनका बयान आया कि अंतिम दम तक हम झारखंड में भाजपा को सत्ता में लाने के लिए प्रयासरत रहेंगे। इसके अलावा और भी जो नेता जो इंडिपेंडेंट खड़े हो गए हैं, बागी खड़े हो गए हैं, उनको भी मनाने का दौर पूरा चला, पूरा दिन भर चला। उसी तरीके से अगर हम देखें कि यहाँ तो भारतीय जनता पार्टी ने अपना डैमेज कंट्रोल किया, लेकिन अगर आप इंडी गठबंधन की बात करें तो इंडी गठबंधन में अभी तक कोई ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुआ, कोई ज्वाइंट उनका घोषणा पत्र नहीं आया।
जी।
और इसके अलावा बहुत सारी ऐसी सीटें हैं जैसे राजद कांग्रेस विश्रामपुर विश्रामपुर की सीट है जहां पर राजद और कांग्रेस भी हैं, कहीं पर सीपीआई एमएल जो उनका इंडी गठबंधन का सदस्य है वो झारखंड मुक्ति मोर्चा के सामने है।
जी।
कहीं से कोई जो कंसल्टेशन होता है या जो समन्वय की बात होती है, कोई बैठक ऐसी होती है, ऐसा नहीं हो रहा है। और वहां पर अभी इंडी गठबंधन के अंदर राड़ जारी है।
जी कुमार आलोक, अगर हाल ही की चीजों पर अगर हम बात करें तो विधानसभा चुनाव या लोकसभा चुनाव, कोई भी चुनाव जब होते हैं तो बयानबाजी का सिलसिला भी शुरू हो जाता है। लेकिन अभी जो हाल ही में हमने बयान देखे हैं और जो जिस तरीके से एक महिला के प्रति अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल किया गया है और ना उसको लेकर पार्टी की तरफ से कोई बयान आता है, ना ही उसको लेकर किसी प्रकार की सफाई दी जाती है, ना ही माफी मांगी जाती है। राजनीति में इस अमर्यादित भाषा की तो कोई जगह ही नहीं है।
देखिए, कांग्रेस अगर महिलाओं के सम्मान की बात करती है, इंडी गठबंधन इंडी गठबंधन अगर महिलाओं के सम्मान की बात करती है तो इस तरह का अमर्यादित जो बयान उन्होंने इरफान अंसारी ने दिया है उसकी चौतरफा आलोचना हो रही है।
हम्म।
और इरफान अंसारी बार बार माफी भी मांग रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जो वीडियो है उसको तोड़ मरोड़ के पेश किया गया, लेकिन आपने जो प्रसारित किया अभी वीडियो उसमें साफ साफ उन्होंने क्या कहा वो पूरी जनता ने सुना, आपने भी सुना, तो उसको तोड़ मरोड़ तोड़ मरोड़ के कैसे पेश किया जा सकता है?
जी। जी।
उसके इसके लिए चुनाव आयोग को कांग्रेस के कांग्रेस का जो प्रतिनिधिमंडल है वो भी गया था कल शाम में और चुनाव आयोग से मिला और कहा कि नहीं, उन्होंने एक पेन ड्राइव भी दिया है कि ये जो वीडियो है वो एडिटेड है। तो ऐसा ऐसा कह के मतलब माफी मांगने के बजाय वो और कह रहे हैं कि नहीं हमने ऐसा नहीं कहा है। चौतरफा बयान, चौतरफा इनके बयान का विरोध हो रहा है और खासकर राष्ट्रीय अनुसूचित महिला जनजाति जो आयोग है उसने सारे जो प्रशासन है उसको नोटिस भेजा है और तीन दिन के अंदर आपने, आपने जैसे बताया तीन दिन के अंदर जवाब मांगा है।
जी। बिल्कुल।
इरफान अंसारी विवादित नेता हैं और सीता सोरेन की, सीता सोरेन की अगर हिस्ट्री, हिस्ट्री को आप देखें तो दुर्गा सोरेन जो उनके पति थे जिनकी हत्या कर दी गई थी, तो दुर्गा सोरेन हेमंत सोरेन से बहुत बड़े नेता थे, शिबू, शिबू सोरेन के जो पुत्र थे, लेकिन उनकी हत्या हो गई और उसके बाद सीता सोरेन जब झारखंड मुक्ति मोर्चा में थी तो उनके साथ अन्याय हुआ, तो उसके बाद उन्होंने बीजेपी ज्वाइन किया क्योंकि शिबू सोरेन की वो पुत्र वधु हैं।
जी। जी।
और उसके बाद इस तरह का बयान देना अपने आप में दुर्भाग्यपूर्ण है।
बिल्कुल।
और कांग्रेस का जो महिला विरोधी जो सोच है, जो उनका आचरण है, वो पूरी दुनिया, पूरी दुनिया देख रही है और झारखंड की, झारखंड की जनता देख रही है और डैमेज कंट्रोल में कांग्रेस के नेता लगे हुए हैं।
जी। बिल्कुल।
लेकिन अभी तक कोई बयान हेमंत सोरेन के, हेमंत सोरेन के, के मुंह से नहीं आया है, या झारखंड मुक्ति मोर्चा की तरफ से नहीं आया है, या उनके जो घटक दल हैं आरजेडी उनके तरफ से नहीं आया है, या सीपीआई एमएल है उनकी तरफ से नहीं आया है।
हम्म। जी। चलिए फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया कुमार आलोक तमाम जानकारी और अपडेट्स हमारे साथ साझा करने के लिए। और खबरों का सिलसिला DDNews पर यूं ही लगातार जारी, लेकिन इसी बीच बुलेटिन में वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, आप बने रहिए हमारे साथ।
कभी नाच गाना और बेहतरीन खाना, कभी सास बहू की नोकझोंक में स्वाद का मुस्कुराना, कभी रिश्तों में मुस्कुराहट और स्वाद भरना। असली मसालों का उपहार एमडीएच बनाए खास हर त्योहार।
क्योंकि हर रिश्ता है स्वाद से जुड़ा।
आइए मनाएं खुशियों की दीपावली एमडीएच मसालों वाली।
बेटियां घर की रौनक हैं, बेटियां घर संवारती हैं, बेटियां पीढ़ियां सजाती हैं, बेटियां घर की बुनियाद कहलाती हैं। बेटियों को सलाम करता है मोंगिया स्टील, स्टील का बादशाह।
और ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। खबरों में आगे बढ़ेंगे, जहां आपको बता दें कि राजधानी दिल्ली को जहरीली हवा से अभी तक फिलहाल कोई राहत नहीं मिली मिल रही है और आज भी राजधानी के कई बड़े इलाकों में एक्यूआई 400 के पार पहुंच चुका है। आनंद विहार में एक्यूआई 405 के स्तर पर दर्ज किया गया, तो वहीं सोनिया विहार में एक्यूआई 400 दर्ज किया गया है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार इसे गंभीर श्रेणी में रखा गया है। तो वहीं रोहिणी, द्वारका, मुंडका और बवाना सहित 11 इलाकों में एक्यूआई 300 के पार है, जो कि खराब श्रेणी में है। वहीं अक्षरधाम इलाके में भी एक्यूआई खराब श्रेणी में बना हुआ है। आज सुबह से ही दिल्ली के कई हिस्सों में स्मॉग की परत देखी जा रही है। बढ़ते प्रदूषण के कारण लोगों को सांस संबंधित परेशानी और आंखों में जलन जैसी भी शिकायत है।
और इसी पर ताज़ा अपडेट लेते हैं। हमारे साथ में हमारे सहयोगी गिरीश निशाना इस वक्त जुड़ रहे हैं, जो दिल्ली के ताज़ा हालातों की जानकारी हमें देंगे। सीधा रुख करते हैं इस वक्त गिरीश का। गिरीश, अगर बात करें दिल्ली की तो दिल्ली की कई सारी ऐसी जगह हैं जहां पर एक्यूआई इस वक्त 400 के पार पहुंच चुका है, ग्रैप टू लागू है और कहीं ना कहीं जो स्थिति यहाँ बन रही है, जिस तरीके से एक्यूआई का जो लेवल है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, खराब श्रेणी में लगातार पहुंच रहा है, ऐसे में वो दिन दूर नहीं होगा जब ग्रैप थ्री और ग्रैप फोर भी लागू होगा दिल्ली के अंदर।
जी बिल्कुल कृतिका, आपने ठीक कहा। इस समय दिल्ली के अंदर वायु गुणवत्ता सूचकांक की बात की जाए तो बहुत ही खराब स्थिति में पहुंची हुई है। दिल्ली के कई ऐसे इलाके हैं, अगर आईटीओ की बात की जाए तो वहां पर साढ़े तीन सौ के पार इस समय आईक्यू है। मेजर ध्यानचंद स्टेडियम के आसपास भी तीन सौ सैंतालीस के आसपास एक्यूआई बना हुआ है और इस समय मैं पूसा के आसपास में खड़ा हुआ हूँ और यहाँ की अगर बात की जाए तो तीन सौ सैंतालीस के पार एक्यूआई इस समय यहाँ पर है। यानी कि पूरी दिल्ली की अगर बात की जाए, अगर आज सुबह की बात की जाए तो आज सुबह में विवेक विहार जैसे पॉश कॉलोनी के अंदर जो वायु गुणवत्ता सूचकांक है वो बहुत ज़्यादा हो गया, चार सौ तेरह पर पहुंच गया। तो इससे आप अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस तरह से देश की राजधानी दिल्ली में लोगों को इस समय जीना पड़ रहा है, किस तरह से जिस तरह से जो हवा है पूरी तरह से खराब हो चुकी है, वायु गुणवत्ता सूचकांक बहुत ऊपर जा रहा है, लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है, लोगों को खांसियाँ हो रही हैं, गले जैसी कई समस्याएं हो रही हैं। चिकित्सकों का कहना है कि ऐसे में जो बुजुर्ग और बच्चे हैं उनको सावधानी बरतनी चाहिए। तो कहीं ना कहीं इस जो वायु गुणवत्ता सूचकांक ने दिल्ली के अंदर पूरी आबो हवा को खराब कर दिया।
जी
कृतिका, मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, न केवल वायु गुणवत्ता सूचकांक में पूरी तरह से इस तरह से खराबी देखने को मिल रही है, इसके अलावा अगर यमुना नदी की बात की जाए कृतिका, तो आपने देखा होगा अभी दो से तीन दिन पहले दिल्ली भाजपा के जो अध्यक्ष हैं वीरेंद्र सचदेवा, वो डुबकी लगाने पहुंचे थे और दिल्ली की मुख्यमंत्री जो हैं आतिशी को उन्होंने वहां आमंत्रित किया था। हालांकि दिल्ली की जो मुख्यमंत्री हैं वो वहां नहीं पहुंची थी, लेकिन जो वीरेंद्र सचदेवा हैं उन्होंने ही डुबकी लगाई थी और उसके बाद से वे बीमार पड़े हुए हैं। लेकिन उन्होंने कहा है, ट्वीट करके जानकारी दी है कि वो ठीक होने के बाद फिर से जो है दिल्ली की मुख्यमंत्री को आमंत्रित करेंगे, क्योंकि ये छठ का मामला है, क्योंकि दिवाली के छह दिन बाद महाछठ पर्व मनाया जाएगा और ऐसे में दिल्ली के अंदर काफ़ी संख्या में पूर्वांचल के लोग रहते हैं, ऐसे में उनकी आस्था पर कोई ठेस ना पहुंचे, इसके लिए जरूरी है कि दिल्ली की यमुना नदी का जो जल है वो साफ किया जाए, जो गंदगी है उसको साफ किया जाए।
जी बिल्कुल।
और इसी तरह से जल की बात हो गई, इसी तरह दिल्ली के अंदर वायु गुणवत्ता सूचकांक है, उसने कहीं ना कहीं जो बुजुर्ग लोग हैं जिनको अस्थमा की दिक्कत है, सांस की दिक्कत है, उनको कहीं ना कहीं इन दिनों परेशानी बनी हुई है। वो लोग, काफ़ी लोग ऐसे हैं जो पार्क में भी नहीं जा रहे, जो सुबह की सैर करते हैं, काफ़ी लोगों ने वो छोड़ दी है फिलहाल। लेकिन स्थिति तो ये है कि इन दिनों दिल्ली के अंदर जो वायु गुणवत्ता सूचकांक है वो बहुत अच्छा नहीं है।
पहले बहुत ही खराब स्थिति में था और आज तो कई जगह पर ऐसा है 400 के पार है।
जी ठीक है।
तो इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि दिल्ली वासी किस तरह से जीने को यहाँ पर मजबूर है।
जी गिरीश, अगर हम देखें तो ये प्रदूषण तो बढ़ ही रहा है, ये कम होने का नाम नहीं ले रहा, लेकिन दिल्ली सरकार की तरफ से क्या कुछ अहम कदम अभी तक उठाए गए हैं इस प्रदूषण पर कंट्रोल करने के लिए? ग्रैप टू तो लागू कर दिया गया, लेकिन इसके अलावा और कौन-कौन से अहम कदम उठाए गए हैं अभी तक?
देखिए, देश की राजधानी दिल्ली में जैसे ही वेरी पुअर स्थिति के अंदर AQI पहुंचा है, उसके बाद दिल्ली के अंदर कुछ कदम उठ, इस तरह से उठाए गए हैं कि जो दिल्ली के पर्यावरण मंत्री हैं गोपाल राय, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की।
जी।
प्रेस कॉन्फ्रेंस करके लोगों को बताया कि हम लोगों को बता रहे हैं कि रेड लाइट पे अपनी गाड़ियां बंद करें। जैसे ही रेड लाइट पे पहुंचते हैं तो इस तरह के जगह जगह बोर्ड और बैनर जरूर लगाए हैं दिल्ली सरकार की तरफ से, लेकिन जो इंतजाम किए जाने चाहिए शायद वो ना काफ़ी के बराबर हैं, क्योंकि जिस तरह से लोगों को उम्मीद है दिवाली आने वाली है, त्यौहार आने वाला है, ऐसे में दिल्ली की जो आबो हवा है वो पूरी तरह से खराब हो चुकी है, लोगों को परेशानी उठानी पड़ रही है। लेकिन जो कदम दिल्ली सरकार को उठाने चाहिए थी, लोगों का ये कहना है कि वो कदम नहीं उठाए गए हैं। पहले जिस तरह से लगातार जो है बौछार की जाती थी पानी की, ट्रक लगाए जाते थे, लोगों का ये कहना है कि वो सड़कों पर इन दिनों नहीं दिखाई दे रहे हैं।
जी
धूल कहीं ना कहीं दिखाई देती है पूरी तरह से। सुबह के समय की अगर बात की जाए तो धुंध छाई रहती है और ये धुंध कोई ठंड वाली धुंध नहीं है, ये पूरी तरह से जो है पॉल्यूशन है, प्रदूषण है।
बिल्कुल।
प्रदूषण की मार इन दिनों दिल्ली वासियों को झेलनी पड़ रही है।
चलिए, फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी और अपडेट्स हमारे साथ साझा करने के लिए गिरीश। तो जिस तरीके से हम देखें तो दिल्ली का AQI फिलहाल अभी कंट्रोल में नहीं आ रहा है, खराब से बेहद खराब श्रेणी में ये पहुंचता जा रहा है। दिल्ली में ऐसी कई सारी जगह हैं जहां पर AQI इस वक्त 400 के पार दर्ज किया गया है। हालांकि अब इससे राहत कब मिलेगी, इस पर अभी भी सवाल बने हुए हैं। इसी के साथ खबरों में आगे बढ़ेंगे, जहां 10 करोड़ से ज्यादा सदस्यता के साथ बीजेपी दुनिया की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी बन चुकी है। उत्तर प्रदेश में भी भारतीय जनता पार्टी ने सवा दो करोड़ सदस्य बन गए हैं। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के सबसे ज्यादा सदस्य अवध क्षेत्र में बने हैं, जिसको लेकर अवध क्षेत्र के सदस्यता अभियान के सह संयोजक नीरज सिंह ने DDNews से खास बातचीत करते हुए बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में लोगों को भरोसा है और जिस तरह से धरातल पर जन कल्याणकारी योजनाएं चल रही हैं, उसी का ये असर है कि विकसित भारत के संकल्प के साथ लोग जुड़ रहे हैं।
सबसे बड़ी बात है कि उत्तर प्रदेश से लगभग सवा दो करोड़ लोग बीजेपी के सदस्य बने हैं और उसमें भी अवध क्षेत्र से सबसे ज्यादा। हमारे साथ अवध क्षेत्र के प्रमुख सदस्यता प्रमुख नीरज सिंह मौजूद हैं। नीरज जी, कितनी बड़ी चुनौती थी, क्योंकि लोकसभा चुनाव के बाद विपक्ष एक तरफ कह रहा था कि अब बीजेपी से लोगों का मुंह भंग हो रहा है।
भारतीय जनता पार्टी 10 करोड़ सदस्यों के साथ विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बनी है और इस विश्व की सबसे बड़ी पार्टी के विश्व के सबसे चहेते लोकप्रिय नेता नरेंद्र मोदी जी के प्रति लोगों ने विश्वास व्यक्त किया है। मुझे प्रसन्नता है कि आज हमारे एक भारत और श्रेष्ठ भारत के संकल्प में लोग हर तरफ से, हर राज्य से जुड़ रहे हैं और उसमें भी उत्तर प्रदेश में सवा दो करोड़ से ज़्यादा हमारे पार्टी के साथ लोगों ने सदस्यता ली है। मैं प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व को, हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व को और हमारे भूपेंद्र चौधरी जी, हमारे प्रदेश अध्यक्ष, उनके नेतृत्व में यह जो सदस्यता अभियान चला है, ये कीर्तिमान स्थापित कर रहा है।
क्या टारगेट है यूपी को लेकर अगर बात की जाए?
सदैव यह माना कि भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यक्रम है, योजनाओं हैं, वो जन जन तक पहुंच रही है और हमारे प्रधानमंत्री भी सदैव कहते हैं कि जब भारत को श्रेष्ठ भारत बनना है तो 140 करोड़ भारतीयों को एक दिशा में एक लक्ष्य निर्धारित करके एक साथ चलना होगा और सदस्यता भी हमारे कहीं ना कहीं उसका उद्देश्य भी यही है। उत्तर प्रदेश में भी हम अपने लक्ष्य को जो निर्धारित किया हुआ था उसको प्राप्त कर रहे हैं और इस ऑनलाइन सदस्यता के माध्यम से आ, मुझे लगता है कि पूरे विश्व के अंदर ये संदेश जाएगा कि जो पार्टी अपने विचार में इस देश की संस्कृति, राष्ट्रीयता के विचार को लेकर चलती है, उससे शहर से जनता स्वीकार करती है। आज 10 करोड़ से ज़्यादा कार्यकर्ताओं वाली, 240 से ज़्यादा सांसद वाली और 1500 से ज़्यादा विधायक वाली भारतीय जनता पार्टी बन जाती है।
तो जाहिर सी बात है, जो इतिहास में संघर्ष करता है भविष्य उसका सुनहरा होता है और ऐसा ही सुनहरा भविष्य बीजेपी लिख रही है, कहना है बीजेपी नेता नीरज सिंह का। कैमरा पर्सन राजेश के साथ निशांत राय, DDNews, दिल्ली।
और वहीं हिमाचल की कांग्रेस सरकार ने प्रदेश में दो साल से खाली चल रहे सरकारी पदों को खत्म करने का फैसला किया है। इसे लेकर एक बार फिर हिमाचल सरकार पर सवाल खड़े हो रहे हैं और सरकारी नौकरी की तैयारियां कर रहे युवाओं को सरकार के इस फैसले से बड़ा झटका भी लगा है। आइए आपको दिखाते हैं ये रिपोर्ट।
हिमाचल की कांग्रेस सरकार एक बार फिर अपने एक और फैसले को लेकर सुर्खियों में है। सरकार ने पिछले दो सालों में अलग अलग विभागों में खाली चल रहे पदों को खत्म करने का फैसला लिया है और इसके जरिए प्रदेश में हजारों नौकरियां खत्म करके युवा बेरोजगारों को सरकार ने बड़ा झटका दिया है। सरकार ने पिछले दो सालों से खाली चल रहे पदों को भरने के बजाय उन्हें खत्म करने का ऐलान किया है। विपक्ष के मुताबिक प्रदेश में एक लाख से ज्यादा सरकारी पद इस वक्त खाली चल रहे हैं। खाली पदों में पंद्रह से बीस हजार पद ऐसे हैं जो पिछले दो सालों से खाली हैं, जिन्हें अब खत्म किया गया है। इस फैसले के बाद सरकार ने सफाई दी है और कहा है कि इसकी जगह नई नौकरियां जरूरत के हिसाब से सृजित की जाएंगी। सवाल उठने के बाद सरकार ने यू टर्न लेते हुए नई नोटिफिकेशन जारी करते हुए नई नौकरियां जारी करने की भी बात कही है।
अब कहीं भी पोस्टें भरनी है उसके लिए बजट में हर साल बजट एलोकेट कर दिया जाता है। तो पहले ही चिट्ठी में हमने इससे पहले उनसे जब मेरी मीटिंग हुई थी मैंने पूछा था कि ये आपकी 20 सालों से जो पोस्टें वो भरी क्यों नहीं जा रही? कहते हैं इन पोस्टों की हमें जरूरत नहीं है। जैसे कि टाइपिस्ट क्लर्क है, तो टाइपिस्ट क्लर्क की पोस्ट तो सैंक्शनड है, लेकिन टाइपिस्ट क्लर्क की वो टाइप मशीन नहीं है, तो उसको उन्होंने कन्वर्ट करना है जेओ IT में।
इधर विपक्ष ने इस पूरे मामले को लेकर सरकार पर एक बार फिर निशाना साधा है। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस के राज में व्यवस्था परिवर्तन की जगह व्यवस्था पतन हो रहा है। जयराम ठाकुर ने कहा कि पहली कैबिनेट में ही एक लाख नौकरियाँ देने का वादा करने वाली कांग्रेस सरकार ने युवाओं के साथ धोखा किया है और पिछले दो साल में सरकार ने ना के बराबर नौकरियाँ दी हैं।
अब की बात तो यहाँ तक कि यहाँ तो नोटिफिकेशन करने के बाद यहाँ तक बात कह दी कि अब जो पोस्टें हम ये समाप्त करने का जो नोटिफिकेशन कर रहे हैं, इसके बाद तुरंत जो है तुरंत प्रभाव से बजट बुक से भी इनको एबॉलिश मतलब इनको समाप्त किया जाए, समाप्त माना जाए।
प्रदेश में इस वक्त करीब छह से आठ लाख युवा ऐसे हैं जो अलग अलग विभागों के लिए सरकारी नौकरियों की तैयारियाँ कर रहे हैं। इसके अलावा कई परीक्षाओं के लंबित परिणामों की वजह से भी सरकार निशाने पर है। विपक्ष का यह दावा है कि प्रदेश में एक लाख से डेढ़ लाख तक पद ऐसे हैं जो खाली हैं, जिनमें भर्तियाँ होनी चाहिए थी, लेकिन सरकार उस पर भर्तियाँ ना करके उन पदों को खत्म करने का काम करती नजर आ रही है। शिमला से कैमरा पर्सन राकेश कुमार के साथ धर्म प्रकाश, DDNews.
और खबरों का सिलसिला DDNews पर यूँ ही लगातार जारी। वक्त एक छोटे से ब्रेक का, बने रहिए हमारे साथ।
बेटियाँ घर की रौनक हैं, बेटियाँ घर संवारती हैं, बेटियाँ पीढ़ियाँ सजाती हैं, बेटियाँ घर की बुनियाद कहलाती हैं। बेटियों को सलाम करता है मोंगिया स्टील, स्टील का बादशाह।
और ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे अब ओडिशा के, जहाँ चक्रवात दाना पर ओडिशा के मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी ने कहा कि चक्रवात से 11 जिले प्रभावित हुए हैं, जिनमें से तीन सबसे ज्यादा प्रभावित हुए। ये जिले केंद्रपाड़ा, भद्रक और बालेश्वर हैं। प्रभावित इलाकों में सड़क अवरोधों को हटा दिया गया है और वहीं पिचानवे फीसदी प्रभावित इलाकों में बिजली भी बहाल कर दी गई है। बालेश्वर एक निचला तटीय इलाका है और भारी बारिश के कारण बाढ़ जैसी स्थिति भी वहां पर पैदा हो गई है।
जो अफेक्टेड जिला है ग्यारह ग्यारह जिला में से ज्यादा अफेक्टेड हुआ था तीन जिले में। एक जिला है केंद्रापड़ा और भद्रक और बालेश्वर, वो तीन जिला में ज्यादा अफेक्टेड हुआ। इसमें से जो रोड ब्लॉक हुआ था उसको हमने तुरंत क्लियर कर दिया।
और वहीं भारतीय जनता पार्टी के नेता अग्निमित्रा पॉल ने कहा कि पश्चिम बंगाल में चक्रवात दाना के कारण चार लोगों की जान चली गई है। ओडिशा में चक्रवात के कारण कोई हताहत नहीं हुआ है, जबकि पश्चिम बंगाल में लोगों की मृत्यु हुई है। ममता बनर्जी ने सभी से वादा किया था कि वो राज्य को लंदन की तरह बना देंगी, लेकिन वो इसे वेनिस जैसा बनाने में कामयाब रही।
ये बहुत दुख की बात है कि मुख्यमंत्री 28 घंटा बैठे रहे और हमारे मुख्यमंत्री का जो प्रभाव, दाना भी उससे डरती है, दाना भी पास कटा के चला गया, लेकिन उसके बाद भी चार जन का मृत्यु हो गया। उड़ीसा में पूरा दाना का प्रभाव, एक भी मृत्यु नहीं हुआ भगवान का मेहरबानी से, लेकिन पश्चिम बंगाल में चार जन का मृत्यु हो गया। पानी जमकर इलेक्ट्रोक्यूशन होकर गिरकर मृत्यु हो गया।
वहीं भारतीय सेना के इन्फेंट्री दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इन्फेंट्री के सभी रैंक के अधिकारियों को नमन किया। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट किया, जिसमें उन्होंने लिखा कि इन्फेंट्री दिवस के जिसमें उन्होंने लिखा कि इन्फेंट्री दिवस पर हम सभी इन्फेंट्री के सभी रैंकों और पूर्व सैनिकों की भावना और अदम्य साहस को सलाम करते हैं, जो अथक रूप से हमारी रक्षा करते हैं। वो हमारे राष्ट्र की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए किसी भी प्रतिकूल परिस्थिति का सामना करने के लिए सदैव दृढ़ संकल्पित रहते हैं। पैदल सेना शक्ति, वीरता और कर्तव्य का सार प्रस्तुत करती है, जो हर भारतीय को प्रेरित करती है। और इसके साथ ही रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी इन्फेंट्री दिवस के मौके पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर भारतीय सेना के सभी रैंक के अधिकारियों को बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। अपनी इस पोस्ट में उन्होंने लिखा कि इन्फेंट्री हमारे देश की रक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। उनका साहस, वीरता और बलिदान सभी को प्रेरित करता रहता है। भारत को अपने बहादुर इन्फेंट्री कर्मियों पर गर्व है। इस अवसर पर सीडीएस जनरल अनिल चौहान, थल सेना अध्यक्ष जनरल उपेंद्र द्विवेदी और अन्य वरिष्ठ अधिकारियों ने राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर पुष्पांजलि भी अर्पित की है। तो आपको बता दें कि आज भारतीय सेना का आज इन्फेंट्री दिवस है और आज इस दिन को मनाया जा रहा है। सीडीएस जनरल अनिल चौहान ने भी पुष्पांजलि अर्पित की है।
और चलिए इसी के साथ खबरों में आगे बढ़ेंगे। स्पेन के राष्ट्रपति पेड्रो सांचेज आज से 29 अक्टूबर तक तीन दिवसीय भारत की आधिकारिक यात्रा पर रहेंगे। उनके साथ उनकी पत्नी बेगोना गोमेज भी मौजूद रहेंगे। वहीं विदेश मंत्रालय के अनुसार ये उनकी भारत की पहली आधिकारिक यात्रा है। आपको बता दें कि स्पेन के राष्ट्रपति की ये यात्रा 18 सालों के बाद हो रही है। हालाँकि इससे पहले प्रधानमंत्री मोदी और राष्ट्रपति सांचेज बहुपक्षीय बैठकों से अलग कई बार मिल चुके हैं। इस यात्रा के दौरान राष्ट्रपति सांचेज प्रधानमंत्री मोदी के साथ शिष्टमंडल स्तर की वार्ता करेंगे। दोनों नेता वडोदरा में final assembly line plant C two nine five विमान का भी उद्घाटन करेंगे। ये विमानन क्षेत्र में मेक इन इंडिया पहल की मुख्य परियोजना है। इसकी स्थापना एयरबस स्पेन के सहयोग से टाटा एडवांस्ड सिस्टम्स द्वारा की जा रही है। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर भी राष्ट्रपति सांचेज से मुलाकात करेंगे। राष्ट्रपति सांचेज मुंबई का भी दौरा करेंगे, जहां वो व्यापार तथा उद्योगपतियों, विचार मंडलियों और फिल्म उद्योग के प्रतिनिधियों के साथ विचार विमर्श करेंगे। इस यात्रा के दौरान कई समझौता ज्ञापनों और समझौतों पर हस्ताक्षर किए जाने की भी संभावना है, जिससे द्विपक्षीय सहयोग को बढ़ावा मिलेगा। और चलिए खबरों में आगे बढ़ते हुए बात अब करेंगे त्रिपुरा की, जहां अवैध रूप से प्रवेश करने वाले बारह बांग्लादेशी नागरिकों को और एक बच्चे को हिरासत में लिया गया। सीमा सुरक्षा बल के अधिकारी ने बताया कि शनिवार को अगरतला रेलवे स्टेशन के पास एक मोबाइल चेक पोस्ट बनाया गया था और नौ बांग्लादेशी नागरिकों को हिरासत में लिया गया था। पूछताछ के दौरान बांग्लादेशी नागरिकों ने बताया कि वो भारत में स्थायी रूप से बसने के लिए कोलकाता जाने की योजना बना रहे थे। सीमा सुरक्षा बल के प्रवक्ता के अनुसार एक अलग अभियान में दक्षिण त्रिपुरा में बीएसएफ जवानों ने मुहरी नदी के किनारे चार महिलाओं और दो बच्चों को हिरासत में लिया, जो भारत बांग्लादेश सीमा से होकर गुजरती है। बीते साढ़े तीन महीने में सरकारी रेलवे पुलिस, बीएसएफ और त्रिपुरा पुलिस ने अवैध रूप से भारत में प्रवेश करने के बाद अगरतला रेलवे स्टेशन और त्रिपुरा के विभिन्न स्थानों से लगभग 435 बांग्लादेशी नागरिकों और 55 से ज्यादा रोहिंग्याओं को गिरफ्तार किया है। सीमा सुरक्षा बल के प्रवक्ता ने कहा कि बीएसएफ ने घुसपैठ और सीमा पार अपराध को रोकने के लिए भारत बांग्लादेश सीमा और राज्य में अभियान तेज कर दिया है। और DDNews पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी। वक्त एक और छोटे से ब्रेक का। आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए DDNews.
बेटियाँ घर की रौनक हैं, बेटियाँ घर संवारती हैं, बेटियाँ पीढ़ियाँ सजाती हैं, बेटियाँ घर की बुनियाद कहलाती हैं। बेटियों को सलाम करता है मोंगिया स्टील, स्टील का बादशाह।
और ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत आप सभी का। खबरों में आगे बढ़ेंगे। केंद्रीय वित्त एवं कॉरपोरेट मामलों के मंत्री निर्मला सीतारमण ने अफ्रीकी देशों के प्रति भारत की प्रतिबद्धता को एक बार फिर दोहराया है। विशेष रूप से बुनियादी ढांचे के विकास और स्वास्थ्य सेवा जैसे क्षेत्रों में उन्होंने जी सेवन और जी ट्वेंटी देशों से अफ्रीकी देशों के प्रति अपना समर्थन बढ़ाने का आग्रह भी किया। वित्त मंत्रालय ने बताया कि शनिवार को जी सेवन अफ्रीकी मंत्री स्तरीय गोलमेज सम्मेलन की वार्षिक बैठक में केंद्रीय मंत्री सीतारमण ने भारत और अफ्रीका के बीच गहरी साझेदारी पर प्रकाश डाला, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 10 मार्गदर्शक सिद्धांतों के माध्यम से पुनर्परिभाषित किया है, जिसका उद्देश्य क्षमता निर्माण, सार्वजनिक सेवाओं को बढ़ाना और जलवायु परिवर्तन से निपटने पर ध्यान केंद्रित करके अफ्रीका के विकास का समर्थन करना है। केंद्रीय मंत्री सीतारमण ने विकास के लिए दीर्घकालिक और किफायती वित्त पोषण तक पहुंच बढ़ाने के महत्व पर भी बल दिया और घरेलू संसाधन जुटाने को बढ़ावा देने तथा विदेशी निवेश आकर्षित करने के लिए संरचनात्मक सुधारों और नीतिगत उपायों का आह्वान किया, जो दीर्घकालिक वित्तीय लचीलापन बनाने और सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए महत्वपूर्ण है। निर्मला सीतारमण अफ्रीकी देशों के लिए संरचनात्मक सुधारों के साथ अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संसाधन संस्थानों तक पहुंच सुनिश्चित करने पर जोर दिया। साथ ही बहुपक्षीय विकास बैंकों की ऋण क्षमताओं को बढ़ाने के महत्व को भी रेखांकित किया है। इससे पहले केंद्रीय मंत्री ने अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के प्रथम उप प्रबंध निदेशक एफडीएमडी गीता गोपीनाथ से भी मुलाकात की और उन्हें वार्षिक बैठक 2024 के सफल आयोजन के लिए बधाई दी। उन्होंने एफडीएमडी से निरंतर सहयोग की उम्मीद जताई और केंद्रीय बजट में नौकरियां और कौशल उन्नयन पर केंद्रित घोषणाओं का जिक्र किया। आईएमएफ की प्रथम उप प्रबंध निदेशक गीता गोपीनाथ ने सोलहवीं सामान्य समीक्षा बैठक में भारत के आरक्षित प्रतिनिधित्व पर सहमति व्यक्त की। गीता गोपीनाथ ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर एक्स पर केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के साथ मुलाकात का जिक्र करते हुए कहा कि उनसे दोबारा मिलकर भारत के आर्थिक दृष्टिकोण और वैश्विक चुनौतियों से जुड़े विषयों पर चर्चा करना बहुत ही अच्छा रहा। भारत वित्तीय वर्ष 2024-25 में 7% के अनुमानित वृद्धि के साथ दुनिया की सबसे बड़ी उभरती हुई प्रमुख अर्थव्यवस्था बना रहेगा। वहीं पुणे में एक कार्यक्रम में भाग लेते हुए विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि भारत दुनिया में अपनी संस्कृति की वजह से बाकी देशों के मुकाबले सबसे अलग रहा है और एक ब्रांड के रूप में उभरा है। उन्होंने कहा कि 10 साल पहले की तुलना में भारत चीन बॉर्डर पर बढ़ते इंफ्रास्ट्रक्चर के कारण स्थिति और भी बेहतर हो गई है।
अगर मैं 2012-13 की बात करूं, उसकी तुलना से अभी हमारी चाइना बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर बजट जो है करीब पांच गुना छह गुना ज्यादा है। This enabled us to supply the troops and allowed the troops to be there. So it was actually, I would say, you know, it is a combined, एक किस्म से मैं कहूँगा all of the government approach. हम जो हैं दुनिया में एक सौ तिरानवे देश हैं जो यूएन के सदस्य, पर इनमें कुछ स्पेशल, वो स्पेशल हैं जो बाकी लोग कहते हैं कि भाई वो it's a nation but it's a civilization. हम दुनिया पे अपनी ब्रांड जो है we stamp it in the world.
Yes.
And then they say yes, this is this is a country, yes, but this is a civilization. And once you get that, वो एक किस्म से आपके लिए गोल्ड कार्ड, प्लैटिनम कार्ड जैसे हो जाता है।
इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर बम की झूठी धमकी मामले में दिल्ली पुलिस ने एक 25 वर्षीय युवक को गिरफ्तार किया है। आरोपी का नाम शुभम उपाध्याय है। वो उत्तम नगर के राजापुरी का रहने वाला है। पूछताछ के दौरान उसने मैसेज भेजने की बात को स्वीकार कर लिया है। उसने दावा किया कि वो समाचारों में प्रसारित खबरों से प्रभावित होकर ऐसी ही खबरों के माध्यम से लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करना चाहता था। और चलिए खबरों में आगे बढ़ते हैं और रुख करते हैं अंतर्राष्ट्रीय खबरों का। जापान के निचले सदन यानी प्रतिनिधि सभा के लिए आज मतदान शुरू हो चुका है। जापान में जारी आर्थिक अनिश्चितता, विदेश मामलों के चुनौती और राजनीतिक अस्थिरता के हालात में ये चुनाव बेहद अहम माने जा रहे हैं। जापान के निचले सदन में बहुमत हासिल करने पर सत्तारूढ़ डेमोक्रेटिक पार्टी कोमितो ब्लॉक का पूरा ध्यान केंद्रित है। आपको बता दें कि जापान में सत्ताधारी दल का अध्यक्ष ही प्रधानमंत्री बनता है। बीते दिनों फूमियो की जगह शिगेरू इशिबा को सत्ताधारी party LDP Liberal Democratic Party का अध्यक्ष चुना गया था। हालांकि एलडीपी का जापान के दोनों सदनों में बहुमत है और जापान में साल 2025 में चुनाव होने थे, लेकिन इशिबा ने पीएम पद संभालते ही चुनाव का ऐलान कर दिया। इस चुनाव को पीएम शिगेरू इशिबा की सरकार के लिए जनमत जुटाने के तौर पर भी देखा जा रहा है। हालांकि विभिन्न पोल सर्वे में दावा किया गया है कि सत्तारूढ़ डेमोक्रेटिक पार्टी कोमितो ब्लॉक निचले सदन में बहुमत से दूर रह जाएगा और अगर ऐसा होता है तो बीते पंद्रह साल में यह पहली बार होगा जब लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी बहुमत से दूर रहेगी। आपको बता दें कि एलडीपी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे थे, जिससे जनता में एलडीपी नेतृत्व के प्रति थोड़ी नाराजगी है। चुनाव प्रचार के दौरान पीएम शिगेरू इशिबा ने कहा कि अभी भी जापान में प्रशासन के लिहाज से एलडीपी की सबसे सही पार्टी है। इशिबा ने कहा कि हम देश को विपक्ष के हाथों में छोड़ने का खतरा नहीं ले सकते, क्योंकि उन्हें ये नहीं पता कि अर्थव्यवस्था, संविधान और सामाजिक सुरक्षा के स्तर पर क्या कदम उठाने हैं।
वहीं इजराइल ने ईरान पर हमला कर दिया है। इजराइल ने तेहरान समेत कई शहरों में ईरान के सैन्य ठिकानों पर बमबारी की। खुद इजराइल डिफेंस फोर्स आईडीएफ ने इसकी पुष्टि की है। आईडीएफ ने ईरान में सैन्य ठिकानों पर सटीक हमले की जानकारी दी। ईरान की ओर से इजराइल पर हो रहे लगातार हमलों का जवाब देते हुए इजराइल ने ईरान के सैन्य ठिकानों पर हमला किया। अपने आधिकारिक Twitter हैंडल में इजरायली सेना ने एक वीडियो में, वीडियो के माध्यम से कहा कि दुनिया के हर दूसरे संप्रभु देश की तरह इजराइल के पास भी अपने हितों को बचाने व उचित प्रतिक्रिया देने का अधिकार है। एक और जहाँ इजराइल के कई लोग ईरान पर इजरायली हमले का स्वागत कर रहे हैं, तो वहीं हमास द्वारा बंधक बनाए गए परिवारों का एक ऐसा भी समूह है जिन्हें ईरान से बदला नहीं, बंधकों की रिहाई चाहिए। इसी मांग को लेकर हजारों की संख्या में प्रदर्शनकारी हाथों में तख्तियां और बंधकों के पोस्टर को लेकर तेल अवीव में बंधक चौक पर इकट्ठा हुए। प्रदर्शनकारियों ने कहा कि प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू 7 अक्टूबर को हमास उग्रवादियों द्वारा बंधक बनाए गए लोगों को रिहा करने के लिए संबंधित पक्षों से समझौता करें और बंधकों की रिहाई सुनिश्चित करें। और आगे बढ़ते हुए बात करेंगे अब पड़ोसी देश पाकिस्तान की। जी हां, पाकिस्तान में पोलियो के दो नए मामले सामने आने के साथ ही हड़कंप मच गया है। इन दो मामलों के सामने आने के साथ ही देश में इस साल इस घातक संक्रमण के शिकार रोगियों की संख्या बढ़कर 41 हो चुकी है। गुरुवार और शुक्रवार को पोलियो से संक्रमण के दो नए केस सामने आए। अब तक बलूचिस्तान प्रांत में 41 में से 21 मामले सामने आए हैं, जबकि सिंध में 12, खैबर पख्तूनख्वा में 6 और पंजाब तथा इस्लामाबाद में एक एक मामला सामने आया। ये दोनों केस पोलियो वायरस को खत्म करने की देश की कोशिशों के लिए एक झटका है। वहीं पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बद से बदतर होती जा रही है। विश्व न्याय परियोजना कानून के नियम सूचकांक में व्यवस्था और सुरक्षा के संबंध में पाकिस्तान को 142 देशों में से 140वां स्थान दिया गया, जिससे ये दुनिया का तीसरा सबसे खराब देश बन गया है। माली और नाइजीरिया ही ऐसे देश हैं जो कानून और सुरक्षा के मामले में पाकिस्तान से नीचे हैं। डब्ल्यूजेपी द्वारा प्रकाशित एक हालिया रिपोर्ट में विभिन्न कारकों के आधार पर देशों का मूल्यांकन किया गया। इसमें सरकारी शक्तियों पर बाधाएं, भ्रष्टाचार, खुली सरकार, मौलिक अधिकार, व्यवस्था, सुरक्षा, नियामक प्रवर्तन, नागरिक न्याय और आपराधिक न्याय शामिल हैं। पाकिस्तान को एक ऐसे देश के रूप में जाना जाता है जहां सैन्य शक्ति सबसे ऊपर है। इसकी वजह से लोगों के अधिकार और कानून के शासन की स्थिति भी कमजोर होती है।
खबरों में आगे बढ़ते हुए बात अब मैक्सिको की, जहां केंद्रीय जुकाटेकास में बस के दुर्घटनाग्रस्त हो जाने से 19 लोगों की मौत हो गई और छह अन्य घायल हो गए। स्थानीय अधिकारियों ने कहा कि यात्रियों से भरी हुई बस एक मक्के से भरे ट्रैक्टर ट्रेलर से पीछे से टकरा गई। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि दोनों वाहन खाई में गिर गए। जुकाटेकास के गवर्नर डेविड ने शुरुआत में 24 लोगों की प्रारंभिक मौत की सूचना दी थी, लेकिन राज्य अटॉर्नी जनरल के कार्यालय ने बाद में एक बयान में संख्या को संशोधित किया कि 19 लोगों की मौत हुई और छह ही घायल हुए हैं। खाई में गिरे कुछ शवों को निकालने के प्रयास किए जा रहे हैं। और अब खेल से जुड़ी खबरों की, भारत और न्यूजीलैंड की महिला क्रिकेट टीमों के बीच सीरीज का दूसरा वनडे आज अहमदाबाद में खेला जाएगा। भारत तीन मैच की सीरीज में एक शून्य से आगे है। 24 अक्टूबर को खेले गए सीरीज के पहले वनडे को भारत ने उनसठ रन से जीता था। और इसी के साथ फिलहाल मेरे साथ इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।